Dear Students, Welcome to the STP Computer Education. Students, आज की इस वीडियो में हमें Microsoft Excel का Chapter No. 17 Create Age Calculator Chapter को contain करना है. Students, तो यह देखिए, आज हमें इस Calculator Application को हमें develop करना है. इसके अंदर आप अपनी Date of Birth एंटर करोगे, तो आपको पता चलेगा आपकी Date of Birth से आपको कितने दिन हुए हैं, कितने मन्त हो गए हैं, और कितने साल के हो गए हो आप, वह सारी चीज़े यह तीनों चीज़े आपको calculate होके यहाँ पर मिल जाएंगी. जैसे कि मैं आपको एक example दिखाता हूं, जैसे कि मैंने यह 7-8-19-99 एक Age लिखी है, मैं यहाँ पर 98 करें देता हूं और Enter करता हूं, तो देखिए यहाँ पर values change हो गए, एक साल बढ़ा है, देखिए यहाँ यहाँ पर year भी बढ़ गया. तो आप लोग comment करें के मेरे को बताईएगा कि आपको कितने दिन हुए हैं और कितने मंत हुए इसको बनाने के बाद आप इसे बना करें करें ट्राय करियेगा, ठीक है तो चलिए इसे बनाना शुरू करते हैं, इसको बनाने से पहले एक चीज़ और मैं आपको दिखाना चा सकते हो और ग्राफिक डिजाइनिंग में और DTP में अगर आपका इंट्रेस्ट है तो आप इन को इसको भी जॉइन कर सकते हो अगर आप चाहते हो कि वेबसाइट डेवलप करना बहुत अच्छी तरीके से उसका बेक एंड फ्रेंड यह साही चीजे डिजाइन करना तो आप हम करके देखिए देन उसके आप मुझे बताइएगा और जिसे से वेब डिजाइनिंग सीखनी है वेबसाइड का मतलब डिजाइन अपीर करना फ्रेंट रेंट सीखना चाहते है उनके लिए डिप्लोमाइन वेब डिजाइनिंग है यह भी वन यह का है लेकिन इसके अंदर आ और एक बर हमारे इन कोर्शिस को देखें और अडिमिशन प्रोसेस बहुत ही इजी होगा आपको कुछ नहीं करना होगा आप यहां ओनलाइन अडिमिशन पर क्लिक करिएगा यहां पर जाने के बाद जो भी चीज़े यहां पर आपको लिखी भी दिखेंगी आप उसको फॉ पेमिंट करनी होगी यहां से फोन पे से अगर आप फोन पे इस्तमाल नहीं करते हैं तो आप हमें कॉंटक्ट करिएगा इस नमबर पे तो हम आपको बताएंगे कि आप किस तर से पेमिंट कर पाओगे ठीक है जैसी आपकी पेमिंट सक्सेस्फुल हो जाएगी उसके बाद देली की डेली आपको ऑमिंट के उपर एक वीडियो 15-20 मिनट की वीडियो जाएगी आपको डेली इमेल पे सुबर 10.00 बजे पहुंच जाएगी जैसी वह आपके वीडियो पोंच जाएगी जिसे आप देख कर से पढ़ पाओगे डेली की डेली और कोई आपको problem हो किसी भी चीज में तो आप सुबर 10 बजे से लेके शाम की 6 बजे तक के बीच में आप हमें call करिए हम आपकी सभी problem को solve कर देंगे तो चलिए बढ़ते हैं अपने topics की तरफ जो हम बनाने वाले थे age calculator को तो मैं यहाँ sheet 2 ले लेता हूँ इसमें बना के आपको दिखाता हूँ कि किस तरह से age calculator बनेगा तो मैं यहाँ पर थोड़ा sheet को zoom कर लेता हूँ ठीक है तो यहाँ पर मैं पहले heading त्यार कर लेता हूँ कुछ इस तरह से दिखान से देखिएगा इसको merge कर लेता हूँ सबसे पहले और यहाँ लिख देता हूँ age calculator sorry age calculator ठीक है हमने कर लिया type इसे अप center बगएर कर लेजेगा size बढ़ाना हो size बढ़ा लेजे ठीक है यहाँ से अगर font चेंज करना चाहें तो font भी आप change कर सकते हैं जैसा चाहिए जैसे हम थोड़ा सा इस बार अलग font लेते हैं okay तो हम ले लेते हैं कोई धंका ही लेंगे यह देख लेते हैं जैसे कि यह वाला मैंने ले लिया ठीक है यह font ले लिया इसको मैं colorful कर लेता हूं यहां से कोई भी दूसरा तो मैं यहां पर फिलाल यह वाला colorful कर लेता हूं और इसके background में red color मैं फिल कर लूँगा देखते है red color मिलता है कि नहीं red dark red है तो मैं black कर देता हूं फिलाल black च्रीक है उसके बाद यहां पर आप लिखोगे current date च्रीक है तो मैं यहां पर current date को define कर देता हूं फिर यहां पर लिखोगे आप enter db means enter date of birth db इसको आप बढ़ा लिजगा थोड़ा सा यहां से कि इसको completely जगा मिल जाए उसके बाद यहां पर current date में आप formula लगाईए बताईए मेरे को current date का formula क्या होता है आपको याद होगा मैंने आपको last class पिछली जितनी भी में वीडियो थी उसमें मैंने आपको बताया था current date निकालने का formula याद है आपको तो comment चाहिए के बताईएगा मेरे को देखिए मैं बताता हूँ आपको क्या है formula is equals to today जिससे कि हम क्या निकालते हैं सिर्फ current date देखिए याज की date आ गई जिसको भी set कर लेजे कुछ इस तरह से चिक अभी यहाँ पर आप date of word डाल दोगे जो भी जिसकी भी आपको निकालना है वह हम अभी डाल देंगे लेकिन यहाँ पर सबसे पहले मैं एक ले लेता हूँ day फ यहाँ से देखिए all border को choose कर देगा all border कुछ इस तरह से border आ जायागा उसके बाद आप इसको बोल्ट वगएर करना चाहें बोल्ट कर दीजे इसके अंदर color कोई fill करना चाहो तो आप यहाँ से color भी इस तरह से fill कर सकते हो मैं यहाँ पर भी color fill कर देता हूं यह वाला कुछ इस महिना और 1999 मैंने टाइप कर दिया उसके आद मेरे को date निकालना है इसका तो कैसे निकलेगा अब formula लगाएंगे is equals to dated if dated if bracket open करोगे उसके बाद सबसे पहले आप यहाँ पर parameter में इसके parameter में आप क्या दोगे date of birth का cell address का address ठीक है यहाँ पर मैंने date of birth के cell address यहाँ पर लिख दिया 35 यह address date का मतलब क्या होता है कि यह date of birth यहाँ पर appear हो जाएगी उसके आप कॉमा लगाओगे current date को select करोगे फिर कॉमा लगाओगे और अभी हम क्या निकाल रहे हैं दे निकाल रहे हैं तो आप dual quotes के अंदर डी को टाइप करोगे फिर dual quotes close करोगे और फिर ब्रेकट क्लोज करोगे एंटर कर दोगे तो दिखिए यह आगे है यहाँ पर आपका day ठीक है मन्त भी निकालते हैं is equals to same formula लगेगा dated if bracket open सबसे पहले date of birth का cell address comma current date का cell address comma और dual quotes में अभी हम क्या निकाल रहे हैं मन्त निकाल रहे हैं तो यहाँ पर M और फिर dual quote close और bracket close करके enter तो आपको देखिए यहाँ पर 250 months हो गया year देखिए कैसे निकालेगा equals to dated if bracket open date of birth का cell address comma current date का cell address comma फिर dual quotes के अंदर y क्योंकि हम year को निकाल रहे हैं और bracket close कर दिए enter कर दिए देखिए 20 आगया अब देखिए इसको आप सही तरीके से अदर लिजर कर लिजे कुछ हिस तरह से centre में चाहते हो centre में रखिए left side चाहते हो left side रखे में थोड़ा सा left ही रहता हूं यहाँ सब्सक्राइब से स्पेस दे लेता हूं कुछ इस तरह से पदेगेदेसे नाइन से 99 है नाइनटी एट करता हूं यहां से एक साल कम करता हूं करने यहांपे 250 है तो यहांपे 62 हो जाना चाहिए तो देखिए एक साल बढ़गे हैं sł 2 1962 हो गया अपने यह मैं 65 Penimist ने hadd इसमें एक साल बढ़गेrator ओंगे इस तो इस तरह से आप अपना Date of Birth निकाल सकते हो एज निकाल सकते हो, month निकाल सकते हो, day निकाल सकते हो, पूरी की पूरी चीज़े, तो अगर आपको इस वीडियो पसंद आया होगा, ठीक है, तो अगर आपको इस वीडियो पसंद आया हो, तो हमारी इस वीडियो को जरूर लाइक करिएगा, इस वीडियो को अपने दोस्तों में शेयर कर और हमारे इस चैनल को अगर आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसको सब्सक्राइब कर लिजिएगा थैंक्स फर वाचिंग आवर वीडियो हेव ग्रेड टे